So good morning guys और Current Affairs के रिवीजन वाले वीडियो में सबसे पहले हम पुराने महीने के Current Affairs का रिवीजन करेंगे। तो पहला प्रश्न हमारा क्या है? रिचर्ड सी हॉलब्रुक विशिष्ट उपलब्धि पुरस्कार, या इसे ही कहते हैं डोटोन लिटरेरी पीस प्राइज 2020 के विजेता कौन रहे? तो आंसर होगा मार्गरेट एटवुड। ये कनेडियन है और इन्होंने अपने उपन्यास, अपने नॉवल द हैंडमेड टेल्स के लिए ये पुरस्कार जीता है। और मार्गरेट एटवुड का नाम आपने पहले भी सुना होगा, 2019 का बुकर पुरस्कार मिला था इनको अपनी नॉवेल द टेस्टामेंट्स के लिए। वैसे 2019 का जो बुकर पुरस्कार है वो दो जनों को मिला था, एक तो ये थी मार्गरेट एटवुड और एक थी कौन, बर्नार्डीन एवरिस्टो। अच्छा, ये तो 2019 की बात हो गई, हम तो अभी की बात करते हैं 2020 की। 2020 का जो बुकर पुरस्कार है वो किसे मिला? मारिके लुकास रिजनेवर्ल्ड को। वो नीदरलैंड से हैं और उन्हें अपने उपन्यास the discomfort of evening के लिए 2020 का बुकर पुरस्कार मिला है। अब मेरा एक प्रश्न आपके लिए, 2020 का इंटरनेशनल बुकर पुरस्कार ये किसने जीता? फिर अगला प्रश्न देखते हैं, वर्ल्ड बैंक में कार्यकारी निदेशक कौन बने? राजेश खुल्लर बने। वर्ल्ड बैंक का हेडक्वार्टर वॉशिंगटन डीसी में है, अध्यक्ष इसके हैं डेविड मालपास। और हाँ गाइज, Unacademy आपके लिए लेकर के आया है speed and accuracy booster test series for SBI PO prelims, analysis sessions के साथ, वो भी बिल्कुल फ्री में। तो इस Test Series में होंगे सब्जेक्ट वाइज टेस्ट, जैसे कि Reasoning के, Quant के, English के टेस्ट, जो आपको आपकी SBI PO prelims examination की प्रैक्टिस और प्रिपरेशन में हेल्प करेंगे। तो प्रिपरेशन को बेहतर करने के लिए और ट्रैक करने के लिए इस Test Series में होंगे फ्री एनालिसिस सेशंस, जो आपकी तैयारी को पक्का करने में आपकी मदद करेंगे। तो देखिए, मिस मत कीजिएगा इस अपॉर्चुनिटी को। तो जल्दी से एनरोल करिए इस Test Series में जो स्टार्ट हो चुकी है 1 December से। और हाँ, इस Test Series में एनरोल करने के लिए डाउनलोड करें Unacademy का ऐप और एनरोल पर क्लिक करें। और अगर आप फर्स्ट टाइम Unacademy पर आ रहे हैं तो यूज करें मेरा अनलॉक कोड CRACKEXAM10, enrol करें टेस्ट में फॉर फ्री और एक्सपीरियंस करें Unacademy प्लेटफॉर्म को। और यही नहीं, अगर आप Unacademy का प्लस सब्सक्रिप्शन लेंगे तो इस कोड से आपको 10% इंस्टेंट डिस्काउंट भी मिलेगा जो ऑलरेडी अप्लाइड होगा। तो अगर आपने अभी तक एनरोल नहीं किया है तो जल्दी से डाउनलोड करें Unacademy ऐप, एनरोल करें और न्यू यूजर्स कोड यूज करना मत भूलिएगा। जो भी इंपॉर्टेंट लिंक्स है वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, तो इस फ्री अपॉर्चुनिटी को यूज जरूर कीजिएगा। अभी हम बढ़ते हैं आगे।
फिर एशियन डेवलपमेंट बैंक के कार्यकारी निदेशक कौन बने थे अभी? ये बने थे समीर कुमार खरे। देखो खरे से आपको याद भी आता होगा, दिनेश कुमार खरे एसबीआई के नए चेयरमैन बने। अच्छा, एशियन डेवलपमेंट बैंक की बात करते हैं। हेडक्वार्टर मनीला फिलीपींस, अध्यक्ष मसात्सुको असाकावा और अभी नए वाइस प्रेसिडेंट बने अशोक लवासा। फिर राज्यसभा के उपसभापति ये बने थे अभी हरिवंश नारायण सिंह। फिर किसने माई लाइफ एंड डिजाइन नाम की बुक को रिलीज किया? गौरी खान ने। शाहरुख खान की वाइफ है ये गौरी खान, उन्होंने इस बुक को रिलीज किया। फिर नौ खरब रुपए के बाजार पूंजीकरण मार्केट कैपिटलाइजेशन को हासिल करने वाली दूसरी भारतीय कंपनी बनी टीसीएस। पहली तो रिलायंस इंडस्ट्रीज है। अच्छा, अभी टीसीएस के फाउंडर का निधन हो गया था, आपको पता है ना? चलो कमेंट बॉक्स में लिख के बताओ उनका नाम क्या है। फिर अंतर्राष्ट्रीय लोकतंत्र दिवस, इंटरनेशनल डेमोक्रेसी डे, यह मनाते पंद्रह सितंबर को। वैसे पंद्रह सितंबर को इंजीनियर्स डे भी मनाया जाता है। फिर एक किसने सर्वश्रेष्ठ पटकथा पुरस्कार बेस्ट स्क्रीन प्ले अवार्ड जीता? तो आंसर होगा चैतन्य तम्हाने ने। फिर वैश्विक व्यापार के लिए फेसबुक प्रमुख के रूप में किसे चुना गया था? अरुण श्रीनिवास को चुना गया था, ग्लोबल बिजनेस ग्रुप का डायरेक्टर। फिर अमेजन ने एलेक्सा के लिए सेलिब्रिटी आवाज बनाने के लिए किस बॉलीवुड अभिनेता को चुना था? अमिताभ बच्चन को चुना था। बढ़ते हैं आगे। फिर है अब प्रॉमिस लैंड नाम की बुक को किसने लिखा है? तो आंसर होगा बराक ओबामा ने। फिर है किस बैंक ने ग्राहक सेवाओं को विस्तार करने के लिए आई लीड 2.0 सिस्टम को लॉन्च किया? तो आंसर होगा केनरा बैंक ने। इसके सीईओ लिंगम वेंकट श्रीनिवासन है। फिर है किस भारतीय को यूनाइटेड नेशन की 2020 क्लास ऑफ 17 यंग लीडर्स की सूची में शामिल किया गया था? तो आंसर होगा उदित सिंघल को। फिर है किस बैंक ने इमर्जिंग एंटरप्रेन्योर्स बिजनेस की शुरुआत की? तो आंसर होगा बंधन बैंक ने, जिसका हेडक्वार्टर कोलकाता में है। एमडी सीईओ इसके चंद्रशेखर घोष है। फिर है मुख्यमंत्री महिला उत्कर्ष योजना, ये शुरू की गुजरात सरकार ने। फिर है ई वाहनों के लिए एक नई सब्सिडी योजना की घोषणा की थी अभी गुजरात की सरकार ने ही, जिसमें बारह हजार रुपये तक सब्सिडी मिलेगी। फिर देश का पहला एक्सक्लूसिव प्राइवेट जेट टर्मिनल ये खोला गया दिल्ली एयरपोर्ट में, यानी कि इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट में। फिर किस देश ने रानी एलिजाबेथ द्वितीय को अपने देश के प्रमुख पद से हटाने की घोषणा की? बारबाडोस। बारबाडोस की कैपिटल ब्रिज टाउन है, प्रधानमंत्री मिया मोटली है। फिर विश्व की पहली बायोनिक आंख तैयार की ऑस्ट्रेलिया की मोनाश यूनिवर्सिटी के वैज्ञानिकों ने। इससे जो ब्लाइंड पर्सन है वो भी देख पाएंगे। फिर है अर्बन क्रूजर के लिए किसे ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा आयुष्मान खुराना को। बढ़ते आगे।
तो चलिए कल के Current Affairs को भी रिवाइज करते हैं। पहला प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है, इलाहाबाद विश्वविद्यालय की पहली महिला कुलपति कौन बनी? तो आंसर होगा संगीता श्रीवास्तव। कुलपति मतलब वाइस चांसलर। फिर है विश्व एड्स दिवस, वर्ल्ड एड्स डे हम एक दिसंबर को मनाते हैं और इस बार इसकी थीम रही थी ग्लोबल सॉलिडिटी शेयर्ड रिस्पॉन्सिबिलिटी। फिर है किसे लोकसभा का नया महासचिव नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा उत्पल कुमार सिंह को। लोकसभा अध्यक्ष हमारे ओम बिरला जी हैं। फिर है किस राज्य के मुख्यमंत्री ने सूर्यधार झील का लोकार्पण किया? तो आंसर होगा उत्तराखंड। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री हैं त्रिवेंद्र सिंह रावत, गवर्नर बेबी रानी मौर्य हैं। फिर है राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड का नया अध्यक्ष किसे बनाया गया? तो आंसर होगा वर्षा जोशी को। फिर है यूएस एयर क्वालिटी इंडेक्स के अनुसार सबसे ज्यादा प्रदूषित शहर कौन सा रहा? लाहौर। सेकंड नंबर पे नई दिल्ली और तीसरे पे रहा काठमांडू। फिर है भारत में बाफ्ता ब्रेक थ्रू पहल का राजदूत किसे नियुक्त किया गया, चुना गया? तो आंसर होगा ए आर रहमान को। बाफ्ता मतलब होता है British Academy of Film and TV Arts और अभी कुछ समय पहले इसके नए चेयरमैन बने थे, उनका नाम क्या है? कृष्णेंदु मजूमदार। फिर है भारत का पहला जंगल पार्क जिसे कहते हैं कोंडा गोरे, ये किस राज्य में स्थापित किया गया? तो आंसर होगा तेलंगाना में। फिर है किस राज्य सरकार ने द्वारे सरकार मुहिम शुरू की? तो आंसर होगा पश्चिम बंगाल ने। बताओ फिर अगला प्रश्न, प्रेगा न्यूज की ब्रांड एम्बेसडर कौन बनी है? तो आंसर होगा अनुष्का शर्मा। फिर है future of regional cooperation in Asia and the Pacific नाम से जो बुक रिलीज हुई है वो किसने की है? एशियन डेवलपमेंट बैंक ने, जिसका हेडक्वार्टर मनीला फिलीपींस में है। अध्यक्ष मसात्सुको आसाकावा है। अभी इसके वाइस प्रेसिडेंट बने थे अशोक लवासा। फिर है विश्वनाथ दत्त का अभी 94 वर्ष की उम्र में निधन हो गया। क्या नाम था इनका, क्या थे ये? ये एक प्रसिद्ध इतिहासकार थे। क्या नाम था? विश्वनाथ दत्त। बढ़ते आगे। तो स्टैटिक क्वेश्चंस की बात करेंगे तो पहला प्रश्न है, वाडा वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? तो आंसर होगा मॉन्ट्रियल कनाडा में। इसके अध्यक्ष हैं विटोल्डा बाका। फिर है फीना यानी कि फेडरेशन इंटरनेशनल डी नेटेशन, ये स्विमिंग कंपटीशन को रेगुलेट करने वाली बॉडी है, तो इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? लाउजेन स्विट्जरलैंड में है। और आपको याद होगा इसने कुछ समय पहले 2021 के जो फुकुओका एक्वेटिक वर्ल्ड चैंपियनशिप जो कि 2021 में होने वाली थी उसको स्थगित कर दिया। अब वो 2022 में होगी, जापान में होगी। फिर है अजरबैजान की कैपिटल क्या है? बाकू है, बाकू। करेंसी अजरबैजानी मनत है और प्रेसिडेंट है इल्हाम अलीयेव। फिर है पहला नोबेल शांति पुरस्कार किसको मिला था? हेनरी डुनेंट को मिला था। इन्होंने रेड क्रॉस मूवमेंट की स्थापना की थी और उसी के लिए इन्हें मिला था पहला नोबेल पीस प्राइज। और इस बार का नोबेल शांति पुरस्कार किसको मिला? वर्ल्ड फूड प्रोग्राम को मिला, जिसका हेडक्वार्टर रोम इटली में है। फिर है केम्पेगौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट, ये कहाँ पर है? ये बेंगलुरु में है।
और अभी इसने भारत और मध्य एशिया में सर्वश्रेष्ठ क्षेत्रीय हवाई अड्डे के लिए स्काई ट्रैक्स अवार्ड भी जीता था। फिर नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय के सचिव कौन बने? तो आंसर होगा इंदु शेखर चतुर्वेदी। और हमारे नवीकरणीय मंत्री यानी कि new and renewable energy minister कौन है? आर के सिंह हैं। फिर है किस राज्य ने देश की पहली एफआईआर आपके द्वार योजना शुरू की? तो आंसर होगा मध्य प्रदेश ने। फिर है अटल पेंशन योजना ये किस वर्ष शुरू हुई थी? तो आंसर होगा 2015 में ये शुरू हुई थी। मोदी जी ने इसको शुरू किया था। कहाँ से? कोलकाता से। तो ये जो योजना है अटल पेंशन योजना, ये 18 साल से 40 वर्ष तक के लोगों के लिए है। इसमें क्या होता है, 60 वर्ष के बाद पेंशन मिलती है, एक हज़ार रुपये से पाँच हज़ार रुपये तक की पेंशन मिलती है। फिर है नाइटिंगेल ऑफ इंडिया, भारत की कोकिला किनको कहा जाता है? सरोजिनी नायडू जी को कहा है। और उनके जन्मदिन को याद होगा हम लोग नेशनल वुमेन डे भी मनाते हैं तेरह फरवरी को। और फ्लोरेंस नाइटिंगेल का जन्मदिन होता है बारह मई को, जिन्हें लेडी विद द लैम्प के नाम से भी जाना जाता है। उनके जन्मदिन को हम इंटरनेशनल नर्स डे के रूप में मनाते हैं। फिर इसराइल की कैपिटल क्या है? जेरूसलम है। इसराइल की करेंसी है इजरायली न्यू शेकेल। प्रधानमंत्री है बेंजामिन नेतन्याहू। अभी आपको याद होगा इसराइल ने अपनी एक सड़क का नाम टैगोर स्ट्रीट के नाम पे भी रखा था। बढ़ते आगे तो डेज की बात करेंगे तो इंटरनेशनल ओलंपिक डे ये हमने मनाया 23 जून को। MSME day, micro small medium enterprises, ये हम मनाते हैं 27 जून को। एमएसएमई मंत्री हमारे नितिन गडकरी जी हैं, जिनका निर्वाचन क्षेत्र नागपुर है। और हमारे जो एमएसएमई मंत्रालय के सचिव हैं वो बने थे अभी अरविंद कुमार शर्मा। फिर है नेशनल स्टैटिस्टिक डे 29 जून को मनाते हैं। और एक वर्ल्ड स्टैटिस्टिक डे भी होता है जो हर पाँच साल में एक बार मनाते हैं हम 20 अक्टूबर को। फिर है नेशनल डॉक्टर डे, ये मनाया जाता है एक जुलाई को। देखो एक जुलाई को वैसे राष्ट्रीय डाक कर्मचारी दिवस भी होता है और एक जुलाई को ही नेशनल चार्टर्ड अकाउंट डे भी होता है। फिर है वर्ल्ड स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट डे, ये हमने दो जुलाई को मनाया। फिर इंटरनेशनल डे ऑफ कोऑपरेटिव्स, सहकारिता दिवस चार जुलाई को मनाते हैं। फिर है विश्व जनसंख्या दिवस, ये हम मनाते हैं ग्यारह जुलाई को। और फिर है विश्व युवा कौशल दिवस, विश्व युवा कौशल दिवस यानी कि वर्ल्ड यूथ स्किल डे पंद्रह जुलाई को मनाते हैं, जिसकी थीम थी skills for a resilient youth. फिर अंतर्राष्ट्रीय न्याय दिवस यानी कि डे ऑफ इंटरनेशनल जस्टिस, यह हम मनाते हैं सत्रह जुलाई को। फिर है Nelson Mandela day, Nelson Mandela day मनाया जाता है अट्ठारह जुलाई को। तो गाइज ये था आज का हमारा Current Affairs का रिवीजन वाला वीडियो। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और इसे अपने दोस्तों के साथ में शेयर जरूर कीजिएगा। अब कुछ क्वेश्चंस आप लोगों से पूछे जाएंगे, क्वेश्चंस आप लोग लगाइएगा और देखिएगा कितने क्वेश्चंस आप लोगों से बन पा रहे हैं। बाकी हम इनको कल सॉल्व करते हैं। ये रहे क्वेश्चन आपके सामने।